नमस्कार आप देख रहे हैं YRY 18 live दोस्तों वैसे तो ये शोपड़ों को king of romance कहा जाता है लेकिन आप उनकी दस फिल्में देखेंगे तो कहें उठेंगे कि ये फिल्में बस ये शोपड़ा ही बना सकते थे वक्त वक्त 1965 में आई थी और उस समय बनाई जा रही थी जब फिल्मों में एक ही रोज होता था और एक हीरोईन होती थी वस पूरी फिल्म उन्हीं के आसपास घुमती थी लेकिन ये शोपड़ा ने पहली बार मल्टी स्टारर फिल्म बनाई वक्त हिंदी सिनेमा की पहली मल्टी स्टारर फिल्म थी इसके बाद तो मल्टी स्टारर फिल्मों की बाड़ सी आ गई थी इतिफाक इतिफाक बिल्कुल अलग तरह के फिल्म थी जब यह रिलीज हुई तो लोगों को यकीन नहीं हुआ, ये फिल्म सिर्फ एक रात की कहानी थी, जिसमें एक भी गाना नहीं था. इस दोर में गानों को फिल्मों का एहम हिस्सा माना जाता था एक फिल्म में दस-दस गाने होते थे और फिल्म को हिट करने में उनका बड़ा योगदान होता था लेकिन राजिस खन्ना और नंदा की ये मर्डर थिलर ने सावित कर दिया कि यदि यस चोपड़ा कुछ हट कर बनाएंगे तो वैपी हीटी होगा दाग ये अपने दोर की करांतिकारी फिल्म है उस दोर में ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता था फिल्म में राजिस्खना की पत्नी गायव हो जाती है तो वो बीना शादी किये एक दूसरी महिला के साथ रहने लगता है कुछ समबाद पहली पत्नी वापस आ जाती है और आखिर में दोनों महिला राजिस्खना के साथ रहने लगती है इस फिल्म की कहानी सुनकर हर किसी ने पैसा लगाने से मना कर दिया था यह फिल्म जवर्दस हिट रहती दीवार इस फिल्म में अमिता बचन की किस्मत ही वदल दी थी इससे पहले वे बहुत जादा सफल नहीं हुए थे यह दो भाईयों की कहानी है एक कानून का रखवाला होता है और दूसरा कानून का दुश्मन आज भी यह फिल्म हिट है त्रुशूर दोस्तों यह फिल्म भी उस वक्त में बड़ी चर्चा में रही थी यह फिल्म है एक नाजायद बेटे के अपने पिता से बदला लेने की इसमें संजी कुमार, अमिता बचन और शेशी कपूर ने मुखे वोमी का निभाई थी यह फिल्म ब्लोक्बस्टर सावे थी सिलसिला 1981 में आई यह फिल्म उस वक्त बेहर चर्चित रही थी आज तक कहा जाता है कि यह फिल्म अमिता बच्चन, रेखा और जया बच्चन की निजी जिन्गी पर बनी हुई है इस फिल्म में यह फिल्म बनाना बेहत जोखिम भरा काम था इस फिल्म में एक लड़की को अपने मा के प्रेमी से प्यार हो जाता है इस तरह की कहानी इससे पहले हिंदी सिनिमा के परदे पर कभी नहीं आई फिल्म में अनिल कपूर और सिर्देवी ने सांदार काम किया था डर शारुख खान की एक फिल्म तो आपको याद दी होगी इस फिल्म ने शारुख खान के केरियर को रबतार दी थी फिल्म में शारुक ने एक विलिन की भूमी का निभाई थी, यह फिल्म सुपर हिट रही थी दिल तो पागल है जब यह चोपड़ा ने यह फिल्म बनाई उस वक्त उनकी 65 साल थी सारुक खान, माधूरी दिक्षित और करिश्मा कपूर की यह फिल्म देकर आप सोच ही नहीं सकते कि यह फिल्म किसी भुजर्द में बनाई है चांद मी इस फिल्म की खुबसरत लोकेशन और गाने आज भी याद किये जाते हैं सिर्देवी रिशी कपूर के मुखे भुमी का वाली यह फिल्म भी दबर्दस हीट रही है दोस्तों अगर आपने यह दस फिल्में नहीं देखी है तो आपको जरूर देखने चाहिए आप बने रहें वाई और वाई एटी लाइफ पे साथ